Very very good evening to all of you. तो मैट्रिक्स की आज क्लास नंबर थर्ड है और आज हम समझेंगे अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स। तो बेसिक कैलकुलेशन की तरफ मैं आपको लेकर चल रहा हूं मैट्रिक्स के। जो मैथ्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट हैं उनको, अ, उन्होंने ये, अ, पहले अपने ट्वेल्थ क्लास में इन चीज़ों को किया हुआ है, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं मैट्रिक्स चैप्टर ही ऐसा है कि कुछ समय के गैप के बाद बच्चा पूरी तरीके से भूल जाता है। और जो नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट है उनके लिए तो ये बिल्कुल फ्रेश और नया टॉपिक है। तो आइए बिल्कुल जीरो लेवल से ही इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स। यहां पर हम मैट्रिक्स के एडिशन करना सीखेंगे, सब्ट्रैक्शन करना सीखेंगे, प्रोडक्ट सीखेंगे, मल्टीप्लाई करना सीखेंगे और यहां पर हम इनवर्स मैट्रिक्स के बारे में सीखेंगे, इक्वल मैट्रिक्स सीखेंगे। तो कुछ बेसिक सी चीजें हैं। आइए अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एडिशन के साथ में देखें जरा, एग्जाम्पल समझते हैं कि एडिशन हम मैट्रिक्स में किस तरीके से करते हैं। सबसे पहले अगर आप मैट्रिक्स को ऐड कर रहे हो तो सबसे पहले आप इसका ऑर्डर देखेंगे। ऑर्डर मींस कितने रो हैं इसमें। इसमें अगर मैं रो की बात करता हूं तो यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर टू रो है और कॉलम कितने हैं, कॉलम थ्री है। और यहां के अगर मैं, आ, सेकंड मैट्रिक्स की बात मैं करूं तो इसके ऑर्डर की बात करता हूं तो कितने रो हैं, जैसे देख रहे हैं आपके यहां पर दो रो है और कॉलम कितने हैं, कॉलम आपके पास में यहां पर आप देख पा रहे हैं कि तीन कॉलम है। तो एडिशन करने के लिए जरूरी यह है कि जो फर्स्ट मैट्रिक्स का ऑर्डर है और जो सेकंड मैट्रिक्स का ऑर्डर है, ये ऑर्डर आपके एडिशन करो या फिर आप सब्ट्रैक्शन करो, ये ऑर्डर आपके इक्वल होने चाहिए, हमेशा ध्यान रखना आप। तो दो मैट्रिक्स जब ही ऐड हो सकते हैं या जब सब्ट्रैक्शन हो सकते हैं जब उनके ऑर्डर सेम हो, जैसे कि आप अपने सामने एग्जांपल में यहां पर देख रहे हो। तो ठीक है जी, ऑर्डर यहां पर सेम है। चलिए फिर किस तरीके से इसको हम ऐड करेंगे, बहुत सिंपल है। इसको आप किस तरीके से ऐड कर सकते हैं तो देखें, यहां पर अगर आप देखते हैं तो सबसे पहले आपको पता है कि ये टू इंटू थ्री, टू और थ्री का ऑर्डर है ये। तो आप जो मैट्रिक्स बनाने जा रहे हैं वो आपका टू थ्री का ही मैट्रिक्स बनेगा ऐड करने के बाद। टू थ्री का ही मैट्रिक्स आपका बनेगा ऐड करने के बाद। ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए, ऑर्डर चेंज नहीं होता है। और ऐड किस तरीके से करना है, बहुत सिंपल है, बहुत साधारण है कि आप क्या करेंगे, फर्स्ट एलिमेंट का फर्स्ट एलिमेंट के साथ में एडिशन करेंगे, like two plus five, and second element का सेकंड एलिमेंट के साथ में करेंगे वन प्लस, इसका अपना इंडिविजुअल साइन कुछ भी हो वो तो आपको कैरी करना है, बट बीच में प्लस आएगा क्योंकि आप एडिशन कर रहे हो ना, तो ये माइनस थ्री, दो साइन एक साथ नहीं लगते हैं, इसलिए यहां पर मैंने ब्रैकेट का इस्तेमाल किया है। उसके बाद थर्ड एलिमेंट जो है आपका, मतलब फर्स्ट रो थर्ड कॉलम का फर्स्ट रो थर्ड कॉलम के साथ ही एडिशन होगा, तो जीरो प्लस यहां पर टू हो गया। सिमिलर आपका सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेंट और यहां पर आपके पास में सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेंट के साथ में ही होगा, तो फाइव प्लस वन और आपका ये सेवन प्लस फोर और इसी तरीके से माइनस वन प्लस सिक्स।
अब अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर जो रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, आपको सेवन और ये आपका वन और माइनस थ्री तो माइनस टू हो जाएगा, और यहाँ पर आपका टू और या सिक्स आपका और इलेवन और ये आपके पास में फाइव आएगा। तो इस तरीके से आप जो है दो मैट्रिक्स को आप ऐड कर सकते हैं। तो ये बहुत साधारण सा सवाल था आपका कि एडिशन में इस चीज का ध्यान रखना है, फर्स्ट एलिमेंट का करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स के साथ में ही आपको एडिशन करना है। जैसे करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये देखिएगा ये क्या है, ये फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम है, तो यहां पर भी फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम, इसको बोलते हैं हम corresponding elements. First row second column, तो यहां पर फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मैं थोड़ा मार्क कर देता हूं, ये कुछ इस तरीके से, ये आप देख रहे हैं, ये करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हैं, ये आपका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स है। क्लियर है जी? इसको करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स कहेंगे। तो आगे मैं जब इस वर्ड को यूज करूंगा तो आपके माइंड में चीजें क्लिक होनी चाहिए कि करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स किसे कहते हैं। क्लियर है जी? चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले आप बेसिक कैलकुलेशन को समझ लीजिए, क्योंकि आगे हमारा टॉपिक जो है एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्सेस है, क्योंकि आपका जो सिलेबस है ना मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट्स है, बट बिजनेस मैथ्स आपके पास में है। तो बिजनेस मैथ्स में जनरली आप यही सीखेंगे कि जो आपने ट्वेल्थ में पढ़ा इसको कैसे प्रैक्टिकल लाइफ में आपको यूज करना है। कुछ उस तरीके के क्वेश्चन, कुछ उस तरीके के पैराग्राफ होंगे, कुछ उस तरीके के सिचुएशंस होंगे, फर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, बिजनेस से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो वहां पर हम मैट्रिक्स की नॉलेज को अप्लाई कर करके किस तरीके से हम अपना कॉस्ट निकाल सकते हैं, अपनी रेवेन्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर धीरे धीरे कर करके यहाँ पर सीखेंगे आगे चल करके। लेकिन पहले हमें बेसिक कैलकुलेशन तो पता हो मैट्रिक्स का। क्लियर है? इसलिए रिमाइंड करवाने के लिए चीजें मैं आपको बता रहा हूं। हालांकि ये कोई बड़ा बहुत बेसिक है, लेकिन कई बार पेपर बहुत आसान भी आ जाता है। जैसा कि इस समय आपका जो लास्ट सेमेस्टर देखने को मिला था, जो आपने दिया है, पेपर काफी आसान था, तो हमने खैर स्टार्टिंग से ही सी लेके चलते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा जो है बेसिक चीजें भी पूछी गई थी। चलिए, जैसे यहां पर आप देखेंगे तो आपके पास में आपको कुछ आ, चार मैट्रिक्स दिए हुए और हर मैट्रिक्स का अपना एक नाम है, A B C and D. और आपसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ए प्लस बी आप बताओ। तो इसको आप जो है कैलकुलेट कर सकते हैं ए प्लस बी, तो आप डायरेक्टली करेंगे, थोड़ा सा कैलकुलेशन में भी टाइम बचाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपसे क्या पूछ रहा है यहाँ पर, ए प्लस बी पूछ रहा है। तो ए प्लस बी मीन्स क्या है आपके पास में, ए मैट्रिक्स क्या है आपका थ्री, ए मैट्रिक्स आपके पास में three minus one and four minus two zero and five, ये आपका ए हो गया, A plus B. And B matrix क्या है आपके पास में, बी मैट्रिक्स आपके पास में है five six one minus two three. मैं डायरेक्ट नहीं कर रहा हूं क्योंकि स्टेप लिख के कर रहा हूं, क्योंकि कुछ बच्चे जो है मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है, वो पैनिक नहीं हो, उनको भी सब कुछ समझ में आए इसलिए।
अब देखिएगा आपको पता है कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड हो जाते हैं, तो अब यहां पर हम क्या डायरेक्ट कर दें, फॉर एग्जांपल थ्री प्लस अगर आप देखते हैं तो थ्री प्लस फाइव क्या हो जाएगा मेरे पास में, करके दिखा देता हूं मैं, थ्री प्लस फाइव आ जाएगा एंड आपको कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट माइनस वन का कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या है, वन है, और फोर का कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या है, थ्री है। सिमिलर इसी तरीके से माइनस टू का कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट सिक्स है एंड जीरो का कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या है, आपका प्लस तो कर रहे हैं, करना ही है, जो इसका साइन है वो अपना इंडिविजुअल साइन ब्रैकेट में लिखें आप, और उसके बाद फाइव प्लस आपको फोर करना है। तो इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे तो मैट्रिक्स आपका तो टू ऑर्डर थ्री का ही बनेगा आपका, टू इंटू थ्री का बनेगा आपका। तो क्या आ गया आपके पास में एट, और यहां पर आपका ये जीरो हो गया और सेवन, और इसी तरीके से आपके पास में यहां पर हो गया डियर फोर, और ये आपका हो गया माइनस टू, और ये आपका हो गया नाइन। बच्चे ये आपका क्या है, ये आपका ए प्लस बी है। तो बहुत बेसिक चीज जो हमने पहले किया उसी चीज को हमने यहां पर फाइंड कर लिया। क्लियर है जी, कोई डाउट? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तो अब आपको एडिशन आ गया है। अब मैं यहां पर ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, like तीन मैट्रिक्स है आपका ए बी सी, आप किसी भी ऑर्डर में आप इसको आप एडिशन कर लीजिए। पहले आप ए प्लस बी कर लें, फिर उसके बाद सी कर रहे हैं, या ए प्लस सी बी, किसी भी ऑर्डर में आप किसी को भी पहले किसी को भी बाद में रख के अगर आप ऐड करते हैं तो इससे आपके रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर है जी? फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैं यहां पर सबसे पहले आपको ये निकाल रहा हूं, लेकिन इस बात का कैलकुलेशन के तो नियम, खैर प्लस में तो फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन मल्टीप्लाई में फर्क पड़ जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। अभी मैं उस चीज पर आऊंगा, लेकिन आप पहले बेसिक कैलकुलेशन का मतलब समझिए क्या होता है। कभी भी इस तरीके से आपसे सवाल पूछ रहा है तो पहले ब्रैकेट के अंदर जो है उसको सॉल्व करते हैं। ये नियम है, इस नियम की हैबिट डाल लीजिए अभी से। तो आइए इसको जरा हम सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास में सबसे पहले ब्रैकेट में ए प्लस बी, तो ए मैट्रिक्स क्या है हमारे आपके सामने थ्री माइनस वन एंड फोर, और आपका minus two zero and five. A matrix आपका ये हो गया, प्लस आपके पास में क्या है बी, तो बी मैट्रिक्स क्या है आपका five one three, five one three and six minus two and four. Clear है जी? अब ब्रैकेट कह रहा है तो आप यहां पर ब्रैकेट का यूज करें। क्लियर है? खैर एडिशन में फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आपकी हैबिट नहीं रही इस चीज की कि पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं तो आगे मल्टीप्लिकेशन में आपको प्रॉब्लम होगी। देन प्लस क्या कह रहा है सी, तो सी मैट्रिक्स क्या है हमारे पास में four minus three, four minus three, one, और आपका six one minus seven, six one minus seven. ठीक है जी, ये कुछ इस तरीके से आपसे सवाल है। तो आइए जरा इसको सॉल्व करते हैं। डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूं मैं, पहले ब्रैकेट को करेंगे हम। ठीक है, तो आपके पास में ऑर्डर सेम रहेगा, तो आपके पास में थ्री और फाइव क्या हो गया, एट हो गया, minus one and plus one तो ये जीरो हो गया, फोर और आपका थ्री ये आपका सेवन हो गया।
Similar minus two and plus six तो आपका आपका फोर हो गया। ज़ीरो एंड माइनस टू तो माइनस टू रहेगा एंड यहाँ पर आपका नाइन हुआ। तो पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करना होता है। अब ब्रैकेट ओपन होकर के आपके पास में क्या आया? Four minus three one six one and minus seven. ठीक है जी? अब आपको यहाँ पर वही वही प्रोसेस दोबारा से रिपीट करना है। कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को आपको यहाँ पर क्या करना है? ऐड करना है। तो आपके पास में क्या आएगा? आपके पास में एट एंड फोर आपका twelve, zero and minus three add करेंगे तो minus three, four and one आपके सेवन और वन आपके पास में क्या आ गया? एट आ गया। फोर और आपके पास में सिक्स कितना आ गया? आपके पास में टेन आ गया। Minus two and plus one, minus one, nine and आपके पास में माइनस सेवन, तो आपके पास में टू आ गया ये। क्लियर है जी? तो इस तरीके का आपका कुछ ये रिजल्ट देखने को आपको मिला। अगर आप कुछ इस तरीके से मैट्रिक्स को सॉल्व करते हैं, किस तरीके से, जैसा आप अपने सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं कि अगर आप A plus bracket B plus C अगर आप सॉल्व करते तब भी आपके यहाँ पर रिजल्ट में कोई फर्क देखने को नहीं मिलता है। क्लियर है? आप इसको भी करके देखेंगे तो आप सेम मैट्रिक्स आप अचीव कर लेंगे। तो प्लस के ऑर्डर में आप देखेंगे ऑर्डर अगर आपका आगे पीछे हो जाए तो इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। ये बात क्लियर है या नहीं है, बताइए जरा। यहाँ पे स्पेस थोड़ा कम पड़ रहा है, अगर आप कहेंगे तो यहाँ पे तीन स्टेप आपका लगना है, तो मैं इस चीज को करके दिखा देता हूं। आप देख लीजिएगा आपके लिए कंफर्टेबल है या नहीं स्क्रीन। मैं उसको छोटा कर रहा हूं, अगर आपको नहीं दिखे, विजिबिलिटी कम हो तो मुझे आप बता दीजिएगा। ठीक है, चलिए अभी तो हम मल्टीप्लाई करना सीखेंगे, बहुत कुछ सीखेंगे, लेकिन सबको धीरे धीरे सीखेंगे। देखिए टाइम से कोर्स स्टार्ट करने का यही मजा है, टाइम से कोर्स स्टार्ट करने का मजा ही यही है, टाइम से, क्योंकि हम स्लो और अच्छे से समझते हुए आगे बढ़ते हैं। एग्जाम टाइम में इतना पैनिक, खैर आप लोग नए बच्चे नहीं हो, आप लोगों को इतना एक्सपीरियंस है पेपर का कि आपको मालूम है कि उस पैनिक में बेसिक सी चीजें भी समझ में नहीं आती हैं फिर। हाँ जी, अब मैं आपको जो है यहां पर जिस ऑर्डर की बात कर रहा हूं, बॉर्डर ऑर्डर की बात कर रहा हूं मैं, A plus bracket B plus C. चलिए आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो ए मैट्रिक्स क्या है आपका? ए मैट्रिक्स आपके पास में three minus one and four minus two zero and five plus bracket B matrix. तो बी मैट्रिक्स आपके पास में क्या है? बी मैट्रिक्स आपके पास में है five one three six minus two and four. Clear है जी? ये आपके पास में क्या है? ये आपके पास में बी मैट्रिक्स। तो क्या कह रहा है? बी प्लस सी। तो चलिए यहां पर सी, तो सी मैट्रिक्स क्या है हमारे पास में? सी मैट्रिक्स हमारे पास में फोर माइनस थ्री वन और सिक्स वन माइनस सेवन। क्लियर है जी?
अब आइए पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, नियम का ध्यान रखेंगे तो आ-, आसान रहेंगी चीजें आने वाले टाइम में भी। Minus one, zero and four और आपके पास में क्या है ये फाइव प्लस, पहले बच्चे ब्रैकेट को, तो आइए ब्रैकेट में डायरेक्ट कर देता हूं मैं। पांच और चार आपका फर्स्ट आपका एलिमेंट है तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट का एडिशन होगा तो नाइन, वन और आपका माइनस थ्री जब ऐड होगा तो माइनस टू होगा, और इसी तरीके से थ्री और आपका वन फोर हो गया, तो सिक्स एंड सिक्स आपका क्या हो गया ट्वेल्व हो गया। और इसी तरीके से अगर आप देखते हैं तो माइनस टू एंड प्लस आपका वन तो क्या हो गया आपका माइनस वन हो गया, एंड फोर एंड माइनस ये माइनस थ्री हो गया। क्लियर है जी। अगर आप इसको ओपन करेंगे तो आप सॉल्व करेंगे यहाँ पर सिमिलर आपके पास में क्या आएगा, दोनों को आप ऐड करेंगे तो आपके पास में नौ और तीन आपका बारह आ गया, और आपका माइनस दो एंड माइनस एक आपका माइनस तीन हो गया। क्लियर है। और चार और चार आपका क्या हो गया आठ, और सॉल्व करेंगे माइनस दो एंड ट्वेल्व तो ये आपका टेन हो गया, जीरो एंड माइनस वन तो ये माइनस वन हो गया, and five and minus three आपका टू हो गया। अब जरा चेक करें अगर आप, तो आपको बिल्कुल जो आपको यहां पर आपको जो मिला था रिजल्ट वही सेम रिजल्ट यहां मिला। तो प्लस करने के सिचुएशन में आप पैनिक नहीं होइएगा, आप किसी भी ऑर्डर में पहले आप प्लस करेंगे आपके रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहां से हमने इस बात को भी समझा और ऐड करना भी सीख लिया है। अब एडिशन वाले क्वेश्चंस के प्रैक्टिस आप, आप करेंगे, मैंने क्वेश्चंस बहुत सारे रखे हैं प्रैक्टिस के लिए, वो आप, आप उसको प्रैक्टिस में कीजिए। थोड़ा सा डिफरेंट हम चीजें बढ़ते हैं। अब सब्ट्रैक्शन करना सीखते हैं कि सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं। आप में से कुछ स्टूडेंट अगर इस आ, मतलब आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको प्लस माइनस करना नहीं आता है, मतलब कि बेसिक कैलकुलेशन नहीं आता है, बोर्ड मास नहीं आता है, प्लस माइनस करना नहीं आता है, और उनको जो है एलसीएम लेना नहीं आता है, कुछ बेसिक सी कैलकुलेशन है कि साइन कौन सा लगेगा, ये बेसिक सी चीजें भी अगर आपको नहीं आती है तो इसकी मैंने एक वीडियो बना रखी है बेसिक कैलकुलेशन की, जिसमें plus minus BODMAS LCM लेना, कैलकुलेशन के ऊपर मैंने बना रखी है वीडियो। तो आप एक बार, अब मैं यहां तो नहीं पूछूंगा किसको आप जीरो प्लस माइनस पे नहीं आता है, बच्चे शर्माएंगे, तो कोई बात नहीं, आपने जिनके थ्रू अपना कोर्स लिया है उनको आप मैसेज डाल दीजिएगा, वो आपको वो फोल्डर अवेलेबल करवा देंगे, वो कर लीजिएगा अगर आपको थोड़ा सा भी कोई कंफ्यूजन है तो। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। और कुछ अब ये आपके पास में, अब आपका ये है, आपके पास में माइनस, देखिएगा आप सबसे पहले आप यहां पे सोचेंगे कि sir A plus minus A है, तो जबकि आपका माइनस ए मैट्रिक्स तो है ही नहीं, तो आपको पहले ये देखिएगा आपका ए मैट्रिक्स क्या है। ए मैट्रिक्स तो आपको पता है कि ए मैट्रिक्स क्या है आपका। ए मैट्रिक्स आपके सामने है कि थ्री माइनस वन एंड फोर और आपका minus two zero and five, ये तो आपका क्या है, ये आपका यहां पर ए मैट्रिक्स है। ठीक है जी। और आपके पास में माइनस ए, आप सोच रहे हो सर प्लस करना है माइनस ए, तो माइनस ए मैट्रिक्स क्या है? तो बेटा माइनस ए मैट्रिक्स क्या होता है, अगर आप इसी का ध्यान रखिएगा, ए मैट्रिक्स आपके पास में है ना, क्या ये ए मैट्रिक्स है? अगर आप ए मैट्रिक्स में से माइनस का साइन कॉमन ले लेंगे तो यही मैट्रिक्स आपका माइनस ए मैट्रिक्स हो जाएगा। कैसे? ए मैट्रिक्स में से माइनस का साइन कॉमन ले लेंगे तो माइनस ए मैट्रिक्स हो जाएगा। अब माइनस, या फिर आप कह दीजिए माइनस ए का मतलब आप अंदर माइनस का साइन डाल दो, एक ही बात है जी। मेरी बात समझे या नहीं समझे? माइनस ए मैट्रिक्स का मतलब क्या है कि आपके पास में ए मैट्रिक्स है और अगर आप माइनस ए मैट्रिक्स चाहते हैं तो इसका मतलब यह है कि ए मैट्रिक्स के अंदर माइनस का साइन डाल दो, ठीक है। नहीं तो आप साधारण सी बात समझिएगा क्या कि मैं दोनों तरीके आपको, आपको बता देता हूं। एक चीज तो यह है कि आप माइनस कॉमन ले लीजिए सब में से। जब भी माइनस का चिन्ह कॉमन आता है तो जिसका जो चिन्ह है वो बदल जाता है, माइनस प्लस हो जाता है और प्लस माइनस हो जाता है। तो माइनस का साइन कॉमन लिया तो ये थ्री प्लस का है तो ये माइनस का थ्री हो जाएगा, ये आपका प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, ये माइनस टू है तो ये प्लस टू होगा, और ये जीरो है तो जीरो का तो खैर कोई साइन नहीं होता है, माइनस प्लस कुछ नहीं कहेंगे। ये फाइव है आपके पास में तो ये माइनस फाइव हो जाएगा। तो ये इस तरीके से आपके पास में क्या हो गया, माइनस ए मैट्रिक्स है। तो माइनस ए मैट्रिक्स मीन्स क्या है आपके पास में, माइनस ए मैट्रिक्स का मतलब ये हो गया कि आप माइनस का साइन जो है आप कॉमन ले लीजिए। मेरी बात समझे, क्लियर है? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को तो प्लीज आप ये पूछें, किसी स्टूडेंट को भी किसी भी तरीके का कोई डाउट है तो। क्लियर है जी, कोई डाउट? अब आप यहां देखें, अब आपको क्या करना है, ए प्लस माइनस ए, तो ए मैट्रिक्स क्या आपके पास में three minus one and four minus two zero and five, ये आपका ए मैट्रिक्स है, प्लस माइनस ए मैट्रिक्स। तो माइनस ए मैट्रिक्स आपके पास में क्या है, या तो आप कह सकते हैं कि माइनस का साइन जो आप इसके अंदर डाल दीजिए। खैर माइनस ए मैट्रिक्स की मैं बात करूंगा तो पूरा का पूरा आपका क्या है, ये पूरा का पूरा रिजल्ट आपका ये माइनस ए मैट्रिक्स का है। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है जी? कोई डाउट किसी बच्चे को, कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। तो सारे के सारे आपके पास में क्या हो जाएंगे, आप देख रहे हैं सबके साइन डिफरेंट हो गए आपके पास में, तो ये आपके पास में ये एक जीरो हो जाएगा। तो माइनस ए मैट्रिक्स आपके पास में क्या है, देन दिस वन, जब माइनस का साइन आपने कॉमन ले लिया, minus three one and minus four two zero and minus five, तो ये एक नल मैट्रिक्स बनेगा आपका। और नल मैट्रिक्स में क्या हो जाएगा आपके पास में, zero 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 zero. Clear है जी, समझे? कोई डाउट? चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आगे हम। अब यहां पर हमारे पास में क्या है, ए माइनस बी। तो अब आपको मैं सब्ट्रैक्शन करना सिखा रहा हूं, तो सब्ट्रैक्शन में भी सेम आपके पास में, सब्ट्रैक्शन के अंदर भी सेम रूल्स फॉलो होंगे। इसका ऑर्डर क्या है, अगर आप देखें रो कितने हैं, रो अगर आप देखें तो थ्री रो है और कॉलम कितने, दो, तो इसका ऑर्डर थ्री इंटू टू है, थ्री इंटू टू। तो अगर आप देखेंगे सब्ट्रैक्शन में भी आप इस बात का ध्यान रखेंगे, तभी सब्ट्रैक्शन हो सकता है जब दो मैट्रिक्स के क्या हो, ऑर्डर, ऑर्डर सेम हो। और आपका किस ऑर्डर में मैट्रिक्स बनेगा, आपका सेम ऑर्डर में मैट्रिक्स क्रिएट होगा। तो आइए करते हैं ए माइनस बी हम कैलकुलेट करते हैं। तो A minus B equals to A matrix क्या हमारे पास में, ए मैट्रिक्स हमारे पास में four minus one two three and three और सेवन, ये क्या हमारा, ये हमारा ए मैट्रिक्स है, ठीक है जी। और माइनस बी मैट्रिक्स, तो बी मैट्रिक्स क्या है हमारे पास में, बी मैट्रिक्स हमारे पास में zero two five minus two and six one. Clear है जी। यहां पर भी आपको क्या करना है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट करना है आपको। तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या होगा, जैसे कि four minus zero minus one, तो ये है ही, माइनस करना है ना आपको, minus one minus two. Clear है, मेरी बात समझे? इनके अपने इंडिविजुअल साइन वही रहेंगे, बस बीच में माइनस का साइन आएगा आपका। आगे टू माइनस फाइव, ठीक है, थ्री माइनस तो रहेगा लेकिन इसका माइनस टू है तो इसका इंडिविजुअल साइन दो साइन ब्रैकेट माइनस टू। क्लियर है जी। आगे अगर आप देखेंगे तो आपके पास में थ्री माइनस सिक्स और आगे देखेंगे आपके पास में क्या होगा, सेवन माइनस वन। ठीक है जी। किसी स्टूडेंट को डाउट है तो पूछिए। अब, अब अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो क्या रिजल्ट रहने वाला है आपका, आपका रिजल्ट रहने वाला है यहां पर कुछ इस तरीके से कि फोर में जीरो गया आपके पास में four and minus three, solve करेंगे आप तो क्या आएगा माइनस थ्री और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये आपका फाइव हो जाएगा और यहां पर आपका माइनस थ्री और सेवन सेवन गया आपका सिक्स हुआ। तो देखें आपके पास में टू ऑर्डर, आपके पास में क्या थ्री और टू का ऑर्डर था तो थ्री टू का ही क्रिएट आपका होगा। तो ये आपके पास में क्या था, सब्ट्रैक्शन था मैट्रिक्स का। किसी स्टूडेंट को कोई डाउट तो प्लीज पूछिए। तो दो मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट करना आपको आ गया। सिमिलर यहां पर अब मैं आपको मल्टीप्लिकेशन सिखा रहा हूं कि मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, जो कि बहुत साधारण सी बात है। जैसे ए है तो देन फोर ए पूछ रहे हैं आपसे, तो फोर ए, तो आपके पास में मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, फोर, ये मल्टीप्लाई ही आपके ज्यादातर यूज में आएगा अभी आपके एप्लीकेशन में। फाइव सिक्स एंड फोर, ये आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कैसे करेंगे मल्टीप्लाई, आपको जो है ना, जो बाहर कोई कॉफिशिएंट है, कॉफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स क्या आपका फोर है, इसे कॉफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स कहेंगे। अब ये कॉफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स क्या करेगा, मैट्रिक्स के हर एलिमेंट को मल्टीप्लाई करेगा, मैट्रिक्स के हर एलिमेंट को मल्टीप्लाई करेगा। फॉर एग्जाम्पल कैसे, जैसे आप यहां पर देखें तो ये four into two, four into two क्या हो जाएगा आपका, एट हो जाएगा। क्लियर है जी, मेरी बात समझ रहे हैं? और ये आपका फोर इंटू माइनस थ्री तो क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, और फोर इंटू माइनस वन तो क्या होगा, माइनस फोर होगा। और इसी तरीके से फोर इंटू फाइव क्या हो गया आपका, ट्वेंटी हो जाएगा, एंड फोर इंटू सिक्स क्या हो जाएगा आपका, चौबीस हो जाएगा, और फोर इंटू फोर आपका क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। तो अगर आप किसी, किसी नंबर, किसी कांस्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो सभी एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करता है। तो फोर ए की वैल्यू आपके सामने है eight minus twelve and minus four. Clear है जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं शेख जी। चलिए, आप जैसे आपके सामने ये क्वेश्चन है कि पहले तो आपके पास पे, अब आपके पास में क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपके पास में है कि आप two A plus three B करें। क्लियर है जी। तो यहां पर आप इस बात का ध्यान रखेंगे, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, टू जो है मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ए मैट्रिक्स से। ए मैट्रिक्स क्या है, zero two three two one and four, ये आपका ए मैट्रिक्स है, ठीक है, एंड प्लस थ्री, और आपका बी मैट्रिक्स क्या है, seven six three seven six three, और इसी तरीके से क्या आपका वन फोर आपका फाइव। क्लियर है जी, मेरी बात समझे, कोई डाउट किसी बच्चे को? अब अगर आप यहां देखें तो आपको क्या, पहले आप मल्टीप्लाई करेंगे डियर, पहले आप ऐड नहीं करेंगे, पहले मल्टीप्लाई होता है, एडिशन बाद में होता है, पहले मल्टीप्लिकेशन होता है। तो सारे एलिमेंट्स मल्टीप्लाई होंगे तो क्या आ जाएगा, zero four six four two and आपका एट। क्लियर है जी। प्लस सिमिलर आप मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री इंटू सेवन आपका ट्वेंटी वन, थ्री इंटू सिक्स आपका एटीन, थ्री इंटू थ्री आपका नाइन, और थ्री इंटू वन आपका थ्री, थ्री इंटू फोर आपका ट्वेल्व एंड थ्री इंटू फाइव आपका फिफ्टीन। क्लियर है जी, समझ रहे हैं इन चीजों को? तो यहां पर आप देखेंगे आपके पास में आप अब एडिशन तो वही है कि कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स आपके ऐड हो जाएंगे, like जीरो और प्लस ट्वेंटी वन तो ट्वेंटी वन रहेगा, और फोर और आपका एटीन आपका ट्वेंटी टू हो जाएगा, और सिक्स और आपका नाइन आपका फिफ्टीन हो जाएगा। इसी तरीके से फोर एंड थ्री आपका सेवन हो जाएगा, टू एंड आपका ट्वेल्व फोर्टीन हो जाएगा, एंड एट और फिफ्टीन आपका ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। तो ये आपका क्या आ गया, ये आपका रिजल्ट बना फाइनली आपका। क्लियर है जी, सात चौदह तेईस, बिल्कुल सही। क्लियर है जी, सेकंड रो की अगर बात करें तो बिल्कुल सही है आपका। हाँ जी, तो अब आप यहां देखें ए मैट्रिक्स दिया हुआ है, बी मैट्रिक्स दिया हुआ है, ये चीज सीखनी है, ये बहुत आपके मैट्रिक्स में। अब जो एप्लीकेशन का क्वेश्चन आपका आएगा भी तो मैट्रिक्स चल रहा है, तो अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद मैं आपको डिटर्मिनेंट्स पे बात करूंगा, फिर ट्रांसपोजन पे आ, बात करूंगा, इनवर्स मैट्रिक्स के ऊपर बात करूंगा, उसके बाद जो है एप्लीकेशंस के क्वेश्चंस यूज करेंगे, देन उसके बाद मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। तो समय अगर हमें हमारे पास में है तो इसका पूरा इस्तेमाल करेंगे और हर लेवल के सवालों को चर्चा में लेकर के आएंगे। चलिए अब देखिएगा आपसे क्या पूछ रहा है, ये ए प्रोडक्ट बी पूछ रहा है आपसे, मतलब ए और बी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करें, ठीक है। तो ए प्रोडक्ट बी मींस क्या हो गया, ए बी प्रोडक्ट का मतलब ये हो गया जैसे कि आपके पास में ए मैट्रिक्स है, क्या है ए मैट्रिक्स आपका वन फाइव जीरो और ये क्या आपका माइनस फोर थ्री और टू। क्लियर है जी। ए और बी के बी मैट्रिक्स क्या है आपका, बी मैट्रिक्स आपका माइनस टू फोर वन सिक्स और आपका क्या है यहाँ पर टू सेवन थ्री एट, ये आपका क्या है, ये आपका बी मैट्रिक्स है। दो मैट्रिक्स मल्टीप्लाई जब होते हैं, ध्यान रखिएगा, दो मैट्रिक्स, इसका ऑर्डर क्या है, कितने रो है यहाँ पर, थ्री, कॉलम कितने, दो। चलिए इसका यहाँ पर कितने आपका जो है रो है, दो, और कॉलम कितने, चार। हमेशा ध्यान रखिएगा फर्स्ट मैट्रिक्स का कॉलम और सेकंड मैट्रिक्स का रो अगर इक्वल होगा तभी जो है मल्टीप्लाई प्रोडक्ट हो पाना पॉसिबल है, अदरवाइज आप इसको मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं। क्लियर है जी? फॉर एग्जाम्पल मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं उस बात को समझने की कोशिश कीजिए। फर्स्ट मैट्रिक्स का column, number of columns and second matrix का नंबर ऑफ रो, जब ये दोनों चीजें इक्वल होती हैं तभी जाकर के क्या होंगी, मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लाई हो पाएगी, तभी पॉसिबल है। इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहां पर देखिए क्या ऐसा है, फर्स्ट मैट्रिक्स का कॉलम और सेकंड मैट्रिक्स का नंबर ऑफ रो इक्वल है, है तो ये मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, ठीक है, ये तो समझ में आ गया कि हाँ भैया यहां पर ये मल्टीप्लाई होगा। अब ये किस ऑर्डर में जो मैट्रिक्स मेरा बनने वाला है वो किस ऑर्डर में मेरा मैट्रिक्स बनने वाला है, अब सवाल ये है। तो देखिएगा फर्स्ट मैट्रिक्स का जो है नंबर ऑफ रो और सेकंड मैट्रिक्स का नंबर ऑफ कॉलम, इसी ऑर्डर में मेरा मैट्रिक्स बनता है। मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि किस ऑर्डर में मेरा मैट्रिक्स बनेगा, आगे आप चेक कर लीजिएगा इस चीज को। फर्स्ट का नंबर ऑफ रो और सेकंड का जो है नंबर ऑफ कॉलम, इस ऑर्डर में आपका मैट्रिक्स बनने जा रहा है। इस बात का आप पहले ही अनुमान लगा सकते हैं। इसका मतलब क्या है, चलिए मैं अभी आपको एक करके दिखा देता हूं तो आप काउंट कर लीजिएगा। तीन रो बनने वाले हैं, इस बात को समझिएगा। कॉलम चार बनने वाले हैं, ठीक है जी, क्लियर है। थ्री इंटू टू, ठीक है जी, थ्री बाय फोर का बनने वाला है आपके पास में। हम्म, चलिए देखते हैं तो मल्टीप्लाई कैसे करना है। एक बात ध्यान रखिएगा, आप मल्टीप्लाई किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले रो, फर्स्ट रो ध्यान रखिएगा, फर्स्ट रो सभी कॉलम को बारी बारी जाकर के मल्टीप्लाई करेगा, सभी कॉलम को बारी बारी जाकर के मल्टीप्लाई करेगा। फर्स्ट रो सभी कॉलम से अपना हाथ मिलाएगा जाकर के। कैसे, अब देखिएगा, पहले समझिएगा, मैं एक बार कर देता हूं सवाल को, उसका तो आसान रहेगा। मैं थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लिया था कि अच्छे से समझ आया। अब किस तरीके से करेंगे जरा उस बात को भी समझिए। जैसे कि आपके पास में मैंने क्या बोला, फर्स्ट रो पहले सभी कॉलम को मल्टीप्लाई करेगा, तो कैसे करेगा, फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट एलिमेंट को मल्टीप्लाई करेगा, तो वन इंटू माइनस टू, मैं लिख देता हूं यहां पर वन इंटू माइनस टू, दो साइन एक साथ आते ब्रैकेट, ठीक है। अभी ये पूरा का पूरा रो उसके देखिएगा, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को, फिर फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को, फिर यही फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को, फिर यही फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम को, जितने कॉलम है सबको मल्टीप्लाई करेगा। क्लियर है? और फर्स्ट रो का हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट उस कॉलम के जो है एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेगा। अगर मैंने इसका फर्स्ट एलिमेंट लिया तो इसके फर्स्ट एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेगा। अगर मैंने इसका जो है सेकंड एलिमेंट लिया तो जिस कॉलम में ये काम कर रहा है उस कॉलम के सेकंड एलिमेंट को मल्टीप्लाई करेगा। क्लियर है? जिस कॉलम में काम कर रहा है। तो अभी मैं यहां पर फर्स्ट कॉलम में काम मेरा चालू है। क्लियर है? तो फर्स्ट यहां पर मेरे पास में एलिमेंट फर्स्ट को मल्टीप्लाई कर देगा और फिर बीच में आप प्लस का साइन लगा दीजिए एंड सेकंड एलिमेंट उसी कॉलम के सेकंड एलिमेंट को मल्टीप्लाई करेगा सेम कॉलम के। तो माइनस फोर आपके पास में माइनस फोर और इंटू क्या हो जाएगा आपका टू हो जाएगा। क्लियर है जी? अब क्या करेंगे, फर्स्ट कॉलम फिनिश हो गया, सारे एलिमेंट खत्म हो गए, फिर से अपना फर्स्ट रो क्या होगा सेकंड कॉलम के पास में जाएगा। अब सेकंड कॉलम के पास में फिर से वही कहानी रिपीट होगी कि फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट को मल्टीप्लाई करेगा वन इंटू फोर और इसका सेकंड जो है एलिमेंट है उस कॉलम के सेकंड को मल्टीप्लाई करेगा, बट बीच में प्लस का साइन, तो माइनस फोर और इंटू क्या हो जाएगा आपका सेवन हो जाएगा। मेरी बात समझे? क्लियर है? और इसी तरीके से अब ये कॉलम खत्म हो गया, अब यही रो थर्ड कॉलम के पास में जाएगा, इसका एक एलिमेंट उसके एक एलिमेंट से, इसका एक एलिमेंट उसके दूसरे एलिमेंट से, और जब तक वो कॉलम फिनिश नहीं होता इस प्रोसेस प्लस हो, हो करके प्लस के साइन के साथ में चलता रहेगा। अभी आगे करेंगे, बहुत सारे सवाल करेंगे, तो आइए जरा देखते हैं। तो अब मैं थर्ड पर आता हूं, तो फर्स्ट रो, अब फर्स्ट एलिमेंट, थर्ड कॉलम का फर्स्ट एलिमेंट, तो वन इंटू वन आपका आ जाएगा एंड इसका सेकंड एलिमेंट इसका सेकंड, तो आपका माइनस आपको प्लस करना है, तो माइनस फोर इंटू थ्री हो गया आपका। ठीक है जी। अब सिमिलर इसी तरीके चलेंगे आप, फर्स्ट आपका वन के साथ में और थ्री के साथ में हो गया फर्स्ट इंटू सिक्स, तो first into six and addition solve करेंगे माइनस फोर इंटू एट, तो आपका माइनस फोर और इंटू एट। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? अब इसी तरीके से आप अगर आगे चलते रहे तो देखिएगा क्या रहेगा। ये पहले चीज समझ में आई या नहीं आई, पहले आप इसको देख लीजिए एक बार, क्योंकि मैं आगे चलता जाऊंगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे फिर। बताइए ये चीज समझ में आपको आई? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम यहां पर। अब देखिएगा आप क्या करेंगे, अब तो भैया फर्स्ट रो की बारी खत्म, अब यही सिलसिला चालू कर देते हैं किसके साथ में, यही सिलसिला शुरू कर देते हैं आपका सेकंड रो के साथ में। सेम सेकंड रो जाएगा, सारे कॉलम से गले मिलकर के आएगा। तो आइए पहले कैसे, पहले फाइव और इसके फर्स्ट एलिमेंट से, ठीक है ना, सारे कॉलम से दोबारा से होगा, five into five into minus two multiply हुआ। अब एडिशन करेंगे, क्लियर है, जब तक उसके कॉलम के सारे एलिमेंट खत्म नहीं आते तो एडिशन चलता रहेगा। एंड सेकंड एलिमेंट सेकंड से, तो थ्री इंटू टू। अब इसी तरीके से five into four, five into four. Sir third column में एक मल्टीप्लाई बाय वन होगा, देख लेते हैं जरा। आ, One multiply by one and आपका माइनस फोर मल्टी थ्री, हाँ बिल्कुल सही पहचाना जी। हम्म, क्योंकि आपके पास में वन मल्टीप्लाई बाय वन होगा, ठीक है। हाँ जी, अब चलते हैं यहां पर हम, तो हमारे पास में कहां पर आ गए अभी हम, अब ना हमने क्या करा, फाइव इंटू फोर एंड आपके पास में थ्री प्लस थ्री इंटू सेवन, ठीक है जी। इसी तरीके से five into one, five into one plus और three into three, three into three, और इसी तरीके से five into six, five into six और आपका three into plus three into eight. Clear है जी, कोई डाउट? और अब बारी किसकी है, अब इसी तरीके से जो टर्न है वो टर्न है बच्चे किसका, वो टर्न है, कुछ डिफरेंट कलर ले लेते हैं, चलिए अब वो टर्न है अब आपके किसके, थर्ड रो का। तो थर्ड रो में देखेंगे सिमिलर, यही फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट से मल्टीप्लाई करेगा, तो जीरो यहां दिखेगा नहीं आपको, ये जीरो इंटू आपका minus two plus two into two, clear है जी। उसके बाद आपका सेकंड कॉलम से मिलते हैं जीरो इंटू फोर प्लस आपका टू इंटू सेवन, और इसी तरीके से जीरो इंटू आपका वन एंड टू इंटू आपका थ्री प्लस टू इंटू थ्री, और इसी तरीके से जीरो इंटू आपका सिक्स और आपका two into eight plus two into आपका एट। क्लियर है जी। ये इस तरीके से आप क्या करेंगे, इसको प्रोडक्ट करेंगे। अब थोड़ा सा इसको करते हैं ऊपर, हम्म, अब बस आपको क्या करना है, फाइनल अपने आंसर पे पहुंचना है। और फाइनल आंसर क्या होगा आपका, देखिएगा ये क्या हुआ आपका माइनस टू और ये आपका क्या हुआ माइनस एट, तो माइनस टू और माइनस एट क्या होगा, माइनस टेन होगा, ध्यान रखिएगा। ये क्या हो गया आपके पास में फोर और ये आपके पास में क्या हो गया माइनस ट्वेंटी एट, तो माइनस ट्वेंटी फोर आ जाएगा ये। क्लियर है जी। प्लस का फोर एंड माइनस ट्वेंटी एट, तो क्या आ जाएगा आपका माइनस का ट्वेंटी फोर। ये आपका वन एंड माइनस का ट्वेल्व, तो वन और आपके पास में माइनस प्लस माइनस हो जाता है, तो वन और आपके पास में माइनस का ट्वेल्व, तो माइनस का इलेवन आ गया आपका ये। और इसी तरीके से आपके पास में क्या रहा कि आपका सिक्स और आपके पास में बत्तीस, तो आपके पास में जो है ये आपका ट्वेंटी सिक्स माइनस का रहेगा, तो माइनस का ट्वेंटी सिक्स रहा। और यहां पर आपके पास में माइनस दस और प्लस आपका छह, तो ये माइनस का चार हो जाएगा। और यहां पर आप देखेंगे तो आपके पास में बीस और इक्कीस, तो आपका फोर्टी वन हो जाएगा। और यहां पर पांच और नौ आपका चौदह हो जाएगा।
और यहाँ पर अगर आप देखें तो 30 और आपके पास में 24, तो 30 और 24 54, 54 आपका हो जाएगा ये। और सिमिलर अगर आप करते हैं तो ये तो खैर जीरो हो जाएगा, ये आपके पास में क्या रहेगा 4, ये जीरो हो जाएगा और ये क्या रहेगा आपके पास में 14 और जीरो, ये आपका क्या रहेगा 6, 0 आपके पास में क्या रहेगा 16। फाइनल आंसर आपका ये आया। मैंने क्या कहा था आपका 3 और 4 के ऑर्डर में ही बनेगा, चेक कर लीजिएगा आप 3 और 4 के ऑर्डर में ही बना। भाई बात समझ में आपको आई या नहीं आई बताइए जरा, क्लियर है? बताओ जरा समझ में आपको आया या नहीं आया? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को? डाउट है तो प्लीज पूछिए, किसी भी तरीके का कोई डाउट है किसी भी बच्चे को तो प्लीज पूछेंगे आप। कोई डाउट किसी बच्चे को? यहां पर क्या आपका आएगा माइनस आपका 10 और यहां पर प्लस 6, तो minus ten and plus six क्या आएगा आपका माइनस फोर आएगा, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़े तो मल्टीप्लाई करना आ गया, इस पर थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है बच्चे, पर प्रैक्टिस के बाद ही आपको समझ में आएगा। कुछ एक दो मल्टीप्लाई और कर लेते हैं ताकि आपके अच्छी सी हैबिट में आ जाए। अब एक जैसे कि अब आपके लिए चीजें क्या हैं, थोड़ी सी find A and B such that A B equals to B A, compute three A, then आपके पास में ये आपको फाइंड करना है। आइए जरा इस क्वेश्चन करते हैं। कई बार देखिए पेपर एक्सपेक्टेशन रहता है कि पेपर अपना लेवल पर आए और जनरली आता भी है, नहीं कई बार इतना आसान पेपर आ जाता है, वो एक्सपेक्टेशन नहीं होती है, वो प्रिपरेशन नहीं होती है बच्चे की। जैसे कि छोटे मोटे सवाल क्या होता है आपसे पूछ ले। तो देखिए जरा यहाँ पर क्या आपके पास में क्या कह रहा है ये, ये आपसे कह रहा है कि ए बी इक्वल्स टू क्या है, बी ए है। चलिए अगर ये ऐसी बात कर रहा है तो देख लेते हैं कर करके। ए मैट्रिक्स क्या आपके पास में, ए मैट्रिक्स आपके पास में है 3 4 2 1 और बी मैट्रिक्स क्या आपके पास में A three and B five. Clear है जी। और उसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो बी मैट्रिक्स आपके पास में क्या है, वही सिमिलर, पहले बी देखिएगा प्रोडक्ट में डिफरेंशिएट होता है, ठीक है ना, बट यहां पे क्या है इक्वल है। तो बी और ए अगर आप देखेंगे तो बी क्या आपके पास में ए बी और 3 5, और इसी तरीके से 3 2 4 1। क्लियर है ना? समझ में कुछ आया या नहीं आया बताइए।
अब देखें जरा यहाँ पर फर्स्ट को फर्स्ट के साथ में जो है आ, आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा थ्री और ए, तो क्या आएगा आपके पास में, जैसे हमने पहले करा था, पहले फर्स्ट रो पूरे फर्स्ट कॉलम को, तो first element first element three A हो जाएगा। उसके बाद टू प्लस करेंगे और आपका टू इंटू थ्री क्या जाएगा, सिक्स हो जाएगा। Similar first row second column पे जाएगा तो क्या हो जाएगा थ्री बी एंड आपके पास में प्लस टेन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास में ये अब सेकंड रो की बारी है तो ये फोर ए प्लस और आपका ये सेकंड एलिमेंट सेकंड के साथ में तो थ्री, और सिमिलर इधर आपके पास में फोर बी और ये आपके पास में क्या जाएगा प्लस फाइव। तो फर्स्ट को मल्टीप्लाई करने पे तो ये रिजल्ट आया। अब इक्वल का साइन है तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं इक्वल के साइन में तो आपके पास में फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट को मल्टीप्लाई करेगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि फर्स्ट रो जाएगा पहले फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करेगा, तो फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट के साथ में तो थ्री ए, जब तक सारे खत्म नहीं हो जाते प्लस करते चलिए, ये आपका थ्री बी हो गया। क्लियर है। अब यही रो उसी तरीके से आप जाएगा सेकंड के पास में, तो वही आप काम करेगा, क्या करेगा ये फर्स्ट रो आपका जो है फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट से आप मल्टीप्लाई करेगा, तो क्या करेगा ये आपका टू ए और ये आपके पास में प्लस बी कर देगा। क्लियर है। अब आप नीचे उतरेंगे तो यहाँ पर रो भी चेंज हो जाएगा आपका, तो थ्री इंटू थ्री आपका नाइन और फाइव इंटू फोर आपका ट्वेंटी, और इसी तरीके से आपके पास में सिक्स और ये आपके पास में क्या हो जाएगा ये फाइव। क्लियर है, मल्टीप्लाई करके समझ में आया आपको? कोई डाउट? मैट्रिक्स अभी ये मत पूछिए कितनी क्लास में खत्म होगा, मेरी बात समझे। कभी भी किसी टॉपिक को आप ये मत सोचिए कि वो एक आपके ऊपर बर्डन है, काम है जो खत्म होगा। बात समझ रहे हैं ना? क्योंकि जब भी सिनेमा हॉल में आ, देख लेते हैं एक बार, फोर बी कह रहे हैं आप, थ्री ए और उसके बाद थ्री ए फोर बी यहाँ पे, हाँ बिल्कुल सही, ठीक है जी। और सिक्स और यहाँ पर आपका ये क्या हो गया टू ए और प्लस बी एंड आपके पास में नाइन ट्वेंटी एंड सिक्स फाइव, ठीक है। अब देखिए जरा, कभी ये मत सोचिएगा कब खत्म होगा। कब खत्म होने का मतलब क्या, वो आपके ऊपर एक बर्डन है, और इस तरीके से बर्डन लेकर के पढ़ोगे तो जीवन का जो है मजा खराब हो जाएगा। जीवन का मजा आप ये मत सोचिए कि आपका जब bcom कंप्लीट हो जाएगा तब उस दिन से आप अपनी जिंदगी जीना शुरू कर देंगे, बिल्कुल भी नहीं। आप ये भी मत सोचिए कि जब bcom कंप्लीट हो जाएगा आपका और आप एक अच्छी जो है जॉब पर लग जाएंगे, सत्तर अस्सी हजार रुपये महीने की तनख्वाह वाली जॉब पर, तब आपका जीवन जो है बहुत आसान हो जाएगा। आप ये भी मत सोचिए, तब भी आपका जीवन बहुत अच्छी तरह जिएंगे, ये भी बिल्कुल मत सोचो। क्लियर है? कभी भी वो पॉइंट नहीं आता है जहां पर आपको इंडिकेट करेगा कि अपनी अपनी लाइफ को आप जी लो। आपकी जो जर्नी है ना जिंदगी का, देखिएगा मंजिल का कभी कोई मजा है ही नहीं। मैं अगर आपको बताऊं तो मजा है सफर का।
एक छोटे से उदाहरण के लिए अगर आप कहीं घूमने भी जा रहे हैं ना, तो जहाँ पर आप पहुँचे हैं वहाँ की मेमोरी कम रहती है, और जो रास्ते में जो बातें होती हैं, जो रास्ते में हम चीजें देखते हुए जाते हैं, वो मेमोरी हमारे माइंड में ज्यादा रहती है। तो ये आपके जीवन का जो है, ये आपका सफर है। अगर आपको यहाँ सीख रहे हो कुछ, आप इसको मजा ले पा रहे हो, उससे एंजॉय कर पा रहे हो, तो आप अपने जीवन को सही ढंग से आपने जिया है। क्लियर है? एक पॉइंट आपको क्या लगता है कि पूरा जीवन को एक पॉइंट पे जिया जा सकता है? पूरे जीवन को जीने के लिए पूरा जीवन की आवश्यकता होती है। तो ये टॉपिक चलेगा, अभी चलता रहेगा, चलता रहेगा। हाँ, आपके पेपर से मैं 15 से 20 दिन पहले आपका कोर्स कंप्लीट कर दूँगा। लेकिन यहाँ पर बात है कि करियर की बात है, क्योंकि अभी तो आप नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, आ, अब आप ग्रेजुएट भी होने वाले हैं, ऐसी बात नहीं है कि आपके पास में इसके बाद next last year and then आप ग्रेजुएट हैं, तो आपके मन में एक चिंता भी होगी कि यार हम ग्रेजुएट हो जाएँगे तब हम क्या करेंगे। सबसे पहले आप, मैं आपको बताता हूं, कम से कम मैं पिछले बारह साल से मैथ्स पढ़ा रहा हूं और मुखर्जी नगर में मैथ्स पढ़ाता हूं। जितने भी यूपीएससी आईएएस की कोचिंग है, उन आईएएस की कोचिंग में मैं सी सेट में मैथ्स का सेशन भी लेता हूं। वहां पे एक बैच में पाँच पाँच सौ हजार हजार बच्चे भी होते हैं। तो मैंने वहां पर एक चीज ऑब्जर्व की है, आप हैरान हो जाएँगे इस चीज को देखते हुए कि आईएएस की कोचिंग कौन ले रहा है। एक जो कि टेंथ क्लास का पेपर देकर के आया, वो एक आईएएस की कोचिंग ले रहा है। मैं हैरान, मैंने बोला कि सर आप तो अभी एलिजिबल नहीं, आप तो ग्रेजुएट के बाद एलिजिबल होंगे। तो कहता कि सर ग्रेजुएशन तो साइड बाय साइड चलता रहेगा ना, उसको तो दो ढाई घंटे पढ़ाई कर लो बहुत है, जो एक मिनिमम रिक्वायरमेंट परसेंटेज है वो ला ले आएँगे, थोड़ा सा उससे अच्छा ले आएँगे, चलता रहेगा। लेकिन जब मैं ग्रेजुएट हो जाऊँगा तब मैं किसी चीज की तैयारी शुरू करूँगा। 21 साल में ग्रेजुएट होकर के मैं 4-3 साल लगा दूँगा किसी चीज की तैयारी में, तो फिर 25-26 साल लग जाएगा। फिर मैं जॉब एज अ फ्रेशर लगूँगा तो वहां 15-20 से स्टार्ट करूँगा। तो सर फिर तो जीवन में जब एक बुढ़ापे के मोड़ पर आ जाएँगे तो कमाने निकलेंगे। तो बच्चे, आज के सभी बच्चे जो एक छोटे से एसएससी का या क्लर्क का या बैंक की प्रिपरेशन भी कर रहा है, पीओ का कर रहा है, आईबीपीएस का प्रिपरेशन कर रहा है, उस वो स्टूडेंट ट्वेल्थ के बाद ही अपने आप को अच्छी तरीके से पका चुका है। अब मेरे बैच में क्या हुआ कि 10 बच्चे ऐसे हैं जो कि अभी सेकंड ईयर में हैं, सेकंड ईयर में भी है ही वो कंपटीशन के बैच में, गवर्नमेंट जॉब के बैच में 10 बच्चे ऐसे हैं ऑफलाइन बैच में, जिन्होंने क्या करा, ऐसे ही रैंडमली सीजीएल का फॉर्म भर दिया, बस इसलिए भर दिया सीजीएल का फॉर्म कि देखते हैं कि क्या होगा। और तैयारी उन्होंने क्या कर दी, बारहवीं के बाद ही शुरू कर दी थी। 2 साल हो गए तैयारी करते हुए, तैयारी हो चुकी है उनकी, खैर अब तो बस वो टेस्ट वेस्ट दे करके पॉलिश करते हैं। उनमें 10 बच्चों ने क्या करा, पेपर पास कर दिया। मजाक में भरा था उसको, लेकिन कोई बात नहीं। अब बेचारे कह रहे यार अभी हम ग्रेजुएट हुए नहीं है, आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं जा सकते ना, ग्रेजुएट कहाँ है वो बच्चे, तो ग्रेजुएट नहीं है। अब वो इंतजार कर रहे हैं जल्दी से ग्रेजुएट होकर पेपर दें और सरकारी नौकरी पर लग जाएँ। तो प्रिपरेशन कहाँ स्टार्ट होती है? अगर आपने भी कुछ ना कुछ प्लान कर रखा है, तैयारी कर रहे हो तो बहुत अच्छे चल रहे हो, अदरवाइज अभी तक आपने शुरुआत नहीं करी तो आप ऑलरेडी बहुत लेट हो, ध्यान रखिएगा। क्लियर है जी? ये समझ में आ गया आपको? कोई डाउट?
चलिए, अच्छा यहाँ पे तो मैं इसको पूरा सॉल्व करवा ही रहा था। अब देखिए जरा यहाँ पर इसको हम इक्वलेट करते हैं। हाँ जी, देखिए जरा, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास में इक्वलेट करेंगे आप तो आपके पास में क्या आएगा, ये सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपका फर्स्ट एलिमेंट, जब इक्वल का साइन होता है ना तो फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट एलिमेंट के इक्वल होगा। फर्स्ट रो का आपका जो है सेकंड एलिमेंट आपका सेकंड के इक्वल होगा। फॉर एग्जांपल कैसे, three A plus six equals to इसका first element three A plus four B equal होगा। थ्री ए से थ्री ए कैंसिल हो जाएगा और आपके पास में six by four equals to B आया एंड बी की वैल्यू आपकी जो है थ्री बाई टू देखने को मिल रही है। बी की वैल्यू आ गई। उसके बाद आप इसी तरीके से आप इक्वेट करेंगे इसको तो आपके पास में क्या आएगा सेकंड को, तो three B plus ten equals to two A plus B. Clear है जी। अब आप यहां पर माइनस करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, two B plus ten equals to two A. ठीक है, बी की वैल्यू आप रिप्लेस कर सकते हैं, क्या आएगा थ्री बाई टू, तो बी की वैल्यू थ्री बाई अगर आप टू रखेंगे तो थ्री प्लस टेन बचेगा, थ्री बाई टू रखेंगे टू से टू कट जाएगा, थ्री बचेगा। ठीक है, equals to two A and A equals to क्या आया आपका थर्टीन बाई टू। तो अब आपके पास में मैट्रिक्स में आपके पास में ए की वैल्यू रिप्लेस कर सकते हो क्या, थर्टीन बाई टू, एंड आप बी की वैल्यू क्या रख सकते हो थ्री बाई टू। अब पूछ क्या रहा है आपसे थ्री ए, तो क्या आप, आप थ्री ए कैलकुलेट कर सकते हो, थ्री ए क्या आप निकाल सकते हैं, थ्री ए, ए मैट्रिक्स क्या है आपका, ए मैट्रिक्स आपके पास में है थ्री टू फोर वन, तो थ्री ए की वैल्यू क्या होगी आपके सारे एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे nine six twelve and three. Clear है जी, थ्री ए की वैल्यू ये है आपकी। और उसी तरीके से आपको फाइव बी, तो चलिए फाइव बी निकालते हैं। तो फाइव बी की वैल्यू क्या होगी आपके, फाइव बी इक्वल्स टू आपके पास में फाइव और इंटू बी मैट्रिक्स। तो बी मैट्रिक्स क्या है आपका, बी ये ए की वैल्यू तो आप क्या रखेंगे तेरह बटे आप दो रखेंगे, और बी की वैल्यू क्या रखेंगे आप तीन बटा दो रखेंगे, और आपके पास में क्या थ्री और फाइव है। तो चलिए सॉल्व करते हैं, सारे एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो पैंसठ बटा क्या आ जाएगा आपका, पैंसठ बटा आपका दो आ गया, पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका पंद्रह बटे आपका दो आ जाएगा, और सिमिलर इसी तरीके से आप पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह और ये आपका क्या आ गया पच्चीस, तो आपके पास में आ गया। आप क्या कह रहे हैं कि थ्री ए और फाइव बी को प्लस कर दो, तो थ्री ए क्या है मेरे पास में, थ्री ए मेरे पास में है Nine six twelve and three plus करना है three A plus five B, तो फाइव बी क्या है, sixty five by two, fifteen by two and आपका फिफ्टीन एंड आपका ट्वेंटी फाइव। क्लियर है जी? अगर आप इसको, आपको यहाँ पर क्या करना है, प्लस करना है, तो प्लस करेंगे इसको, इसको तो आपके पास में अट्ठारह, पैंसठ और दस आपका पचहत्तर और दस आपके पास में पिचासी और तिरासी, एट्टी थ्री बाई टू आ जाएगा अगर आप इसको ऐड कर देंगे तो। ठीक है जी। अब आपके पास में सेकंड को सेकंड से आप ऐड करेंगे तो आपका बारह और पंद्रह सत्ताईस बटा दो आपका हो जाएगा। ठीक है जी। और यहां पर अगर आप इसको ऐड करेंगे तो आपका सत्ताईस हो जाएगा और ये आपका अट्ठाईस हो जाएगा। तो ये आपका फाइनल रिजल्ट रहा, ये आपका आंसर रहा। क्लियर है? पहले बेसिक बेसिक कैलकुलेशन आप सीख लीजिए। कोई डाउट किसी बच्चे को डाउट है तो पूछिए। समझ में चीजें आ रही हैं आपको? करियर से रिलेटेड कोई बात हो तो कमेंट में इस तरीके से आप पूछते रहे करें, सर क्या करें या आप क्या कर रहे हैं, वो चर्चा का विषय रहेगा। बिल्कुल ये घंटा बिल्कुल पढ़ाई भी थोड़ा सा बच्चों के लिए थोड़ा सा वैसा हो जाता है। करियर से रिलेटेड कोई भी बात हो पूछना हो, आ, कैट से रिलेटेड कोई बात हो, गवर्नमेंट जॉब में आपके लिए क्या स्कोप है, आपके लिए वो बात हो, आ, जैसे भी कि वैकेंसी जो आ रही है एक लाख बीस हज़ार रेलवे के अंदर वैकेंसी आ रही है, आ, टिकट आ, चेकर से लेकर के एक अकाउंटेंट असिस्टेंट से लेकर के हर डिपार्टमेंट की जो है वैकेंसी एक लाख बीस हज़ार vacancy railway group D, railway group D और आपका जो है एनटीपीसी के अंदर ये वैकेंसी जो है बहुत जल्द ही कमिंग सून है, आ रही है। रिक्वायरमेंट चल रहा है एक लाख बीस हज़ार वैकेंसी का। सीजीएल दो हज़ार तेईस की जो है वैकेंसी आने वाली है, बट वो सीजीएल के लिए भी आप एलिजिबल नहीं, बट प्रिपरेशन आपको उसका स्टार्ट करना चाहिए। हाँ, सीजीएल में क्या क्या पोस्ट होती है, अकाउंटेंट ऑडिटर ऑफिसर होता है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर होता है। आप एम्बेसिस तो आपको पता ही है क्या होता है एम्बेसिस। एम्बेसिस के अंदर जो जो एम्प्लॉय होते हैं, जो ऑफिसर्स होते हैं, वो कहाँ से होते हैं, वो सीजीएल के थ्रू जाते हैं। आप जनरली देखते हैं कि अभी इनकम टैक्स इंस्पेक्टर में है लोग, लोग जो है आईबी के अंदर हैं, ठीक है, सीबीआई के अंदर इंस्पेक्टर हैं। ये लोग कहाँ से बनते हैं? ये सब सीजीएल के थ्रू बनते हैं। इसका अपना एक पेपर होता है, एक प्रोसेस होता है, इतना आसान नहीं है। मेरा मानना है कि डेली रोजाना के चार, प्रतिदिन चार घंटे पढ़ाई एक साल तक खत्म, कोई भी सरकारी नौकरी ले लो। क्लियर है जी? चलिए अब आपके सामने एक बहुत प्यारा सा सवाल, जैसे आप अपने सामने स्क्रीन पे देख, देख रहे हैं कि क्या आप बी, पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है बच्चे, वैकेंसी किस तरीके से भरे, पहले देखते हैं क्वेश्चन को। क्या हमारे पास है, पहले आप क्या सॉल्व करोगे, पहले आप जो है ना ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, बी और सी को आप ऐड कर लेंगे, जो ऐड करने के बाद फिर आप ए मैट्रिक्स से उसको मल्टीप्लाई करेंगे। और सिमिलर यहां पर क्या करेंगे आप, ए और बी मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कर सकते हैं और ए और सी भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, देन उसको आप एडिशन करेंगे और फिर आप देखेंगे कि जो लेफ्ट साइड का रिजल्ट है, जो राइट साइड का रिजल्ट है, क्या इक्वल आ रहा है। इसको आप चेक कीजिएगा। ये मैं आपके होमवर्क में एक क्वेश्चन में डाल रहा हूं। अब एक स्टूडेंट पूछा सर वैकेंसी कैसे भरे, वैकेंसी का पता कैसे लगता है, तो चलिए उस बात को भी चर्चा में लेकर आता हूं। मैं पहले इस कंटेंट को सेव कर दूं। बच्चे मैं आपको जो है जब भी वैकेंसी निकलती है तो सारी वैकेंसीज क्या होती है कि मैं बच्चों को इन्फॉर्म करता हूं अपने बैचेस के अंदर कि ये वैकेंसी आ गई, ये वैकेंसी आ गई। इसका पूरा एक कैलेंडर भी होता है। कैलेंडर क्या होता है, अगर आप गवर्नमेंट की एक साइट देखेंगे, गवर्नमेंट की साइड में, हाँ जी, आप देखते हैं अगर गवर्नमेंट की साइड में क्या होता है कि जैसे कि आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी है, जिसका काम क्या है, लोगों को ग्रेजुएट करना, है ना। du कोई एक पर्टिकुलर कॉलेज ही नहीं है, मतलब एक कुछ ऐसा नहीं कि आप du में जा रहे हैं, du पूरे के पूरे ऑर्गेनाइजेशन का नाम है जिसमें आपको ग्रेजुएट किया जाता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी। आपके अपने अपने कॉलेज के नाम अलग अलग है, है ना, कोई हंसराज में है, कोई जो है एसआरसीसी में है, नाम अलग अलग है, लेकिन सबको ऑर्गेनाइज कौन करती है, du, दिल्ली यूनिवर्सिटी इनमें से। उसी तरीके से सरकारी जितने भी पद हैं, और सरकारी पद कहां कहां पर है, बैंकों में सरकारी पदे हैं, चाहे वो पीओ का हो चाहे वो एक क्लर्क का हो। पोस्ट ऑफिस देखते हैं, कोर्ट कचहरी देखते हैं जहां पे क्लर्क होते हैं, अकाउंटेंट होते हैं। अब भैया जज थोड़ी अकाउंट बनाता है, टाइपिस्ट की जरूरत भी तो होती है, अकाउंट बनाने के अकाउंटेंट की भी तो जरूरत होती है। इन सब की तनख्वाह साठ सत्तर हजार रुपए होती है, सबकी तनख्वाह साठ सत्तर हजार स्टार्टिंग तनख्वाह होती है। अकाउंटेंट ऑडिटर ऑफिसर की तनख्वाह एक लाख रुपए होती है, स्टार्टिंग है। क्लियर है? और जिनकी तनख्वाह पैंतीस हजार रुपए भी आज की डेट पर है, जो कि डी ग्रेड में है, वो भी रिटायरमेंट में डेढ़ से दो करोड़ रुपए उनको भी मिलता है, अब मिलेगा। तो यहां पर ये सारी जॉब क्या रहती है, सरकार ने क्या करा कि जितने भी पदे हैं भारत में, जितने भी सरकारी नौकरी हैं, इन सब के जगह पर रिटायरमेंट होते रहते हैं और नए लोगों की नीड होती है। तो सरकार ने क्या करा कि बोला कि भैया नए लोगों को अपॉइंट करने का काम के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बना दी, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम दे दिया सरकार ने एसएससी, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, कि जी आपका काम है जो भी पद खाली हो उसको भरो। रेलवे में जो रिटायरमेंट हो गया उनको भरो, हर साल लाखों रिटायरमेंट्स होती हैं, उन सबको भरना है आपका। ये काम हो गया स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का। अब स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने क्या करा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो है अपना जो है एक, नहीं होमवर्क में बहुत सारे क्वेश्चन है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने क्या करा, स्टाफ सिलेक्शन, ये सारे क्वेश्चन है, मैं पीडीएफ अभी आपका जो है डलवा देता हूं, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने बच्चे क्या करा था ये देखिएगा। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, अगर आप गूगल है, मैं आपके सामने कर रहा हूं सब कुछ, ये मैंने गूगल ओपन करा और कुछ नहीं, नहीं करना आपको, बस यहाँ पे एसएससी कर देना है। क्लियर है? जब एसएससी डॉट निक पे आप जाएंगे ना, सर्च करेंगे, सर्च सबसे ऊपर ही आपका आएगा होम, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का होम पेज पे जाते हैं ना, ये सबसे ऊपर ही आ गया, आप एसएससी टाइप करते हैं, ठीक है जी, आ गया। अब इसमें क्या आपको देखने को मिलेगा, अगर आप देखते हैं तो एक चीज यहां देखने को मिलेगा आपको, ये देखिए एग्जामिनेशन कैलेंडर, ये आपको अवेयर करता है लोगों को, पब्लिक को, पब्लिकली, इसको कहते हैं एडवर्टाइजमेंट, जो कि लोगों को एडवर्टाइजमेंट देकर के अवेयर करता है कि जी हमने पद निकाल दिया है, आप में से जो भी सक्षम है, जो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, आप आके अप्लाई कीजिए। ऐसा नहीं है कि अपने भतीजे को, बेटे को नौकरी देते हैं, ऐसा नहीं है। पूरे भारत को अवेयर करना पड़ता है, ये हमारा संविधान है।
अब जो ये पद निकलती है कुछ इस तरीके से इन्होंने पहले ही जो है अवेयरनेस डाल दी है। क्या अवेयरनेस डाली है? जैसे कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो है वो आपकी कब आ रही है? वो 22 मार्च को। देखिएगा सारी डिटेल है आपके सामने। वो कब आ रही है? 22 मार्च को आ रहा है। क्लोजिंग डेट, फॉर्म की क्लोजिंग डेट क्या हो जाएगी? 30 अब, अब ये तो हो चुका है पेपर, ये 22 वाले। 23 वाले का अगर देखें आप, 22 वाले देखिए हर वैकेंसी निकलती रहती है। ये देखिएगा एक वैकेंसी कौन सी आ रही है जो आप भर सकते हैं, मैं बता रहा हूं आपको। ये आपका ये 25 जनवरी को आ रही है वैकेंसी, ठीक है जी। 24 फरवरी को बंद हो जाएगा ये। और इस तरीके से आप जो है अप्रैल में इसका एग्जाम फेस करेंगे, ये आप भर सकते हो, ठीक है, क्लियर है। और क्लियर है, ये दिल्ली पुलिस वगैरह की कुछ वैकेंसीज हैं। तो ये आपके पास में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के क्या है, ये आपके पास में इसके पूरे साल की जो है कैलेंडर रहते हैं। तो ये मैं आपको बता रहा हूं कि यहां पर आप इस तरह से देख करके आप चीजें आप हमें पता लगता है। और इसकी अपनी एक वेबसाइट है जहां पर आप जो है फॉर्म को आप इसी वेबसाइट पर ही अप्लाई ऑनलाइन का होता है, वहां पर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और जब भी 2-3 महीने के बाद एक आपका एडमिट कार्ड आता है, जैसे कि आप लोगों के एग्जाम का एडमिट कार्ड होता है, उसमें एड्रेस होता है कहाँ पेपर देना है, जाइए वहां पर आप पेपर दीजिए, पेपर देकर के आइए, ऑनलाइन रिजल्ट आता है, घर पर रिजल्ट चेक कर लीजिए। आप शॉर्ट लिस्टेड अगर हो गए हैं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराइएगा, जो प्रोसेस है उसको फॉलो कीजिए। देन आपके ज्वाइनिंग लेटर आएगा, भारत सरकार का बड़ा सा इस पर मोहर होगा, आप जाइए कहाँ पर ज्वाइनिंग करनी है वहां पर जाकर लेटर दीजिए और अपना काम स्टार्ट कीजिए, तनख्वाह उठाइए। सर इसका सिलेबस क्या होगा? बेटा सबसे अच्छी बात बता रहा हूं, आप सब सुन करके खुश हो जाएंगे इस बात को कि इसका सिलेबस क्या होगा। सिलेबस में अगर मैं बात करता हूं, खैर ये तो मैं अभी इरेज कर दूंगा। सिलेबस में कोई सी भी सरकारी नौकरी दे लीजिएगा, सिलेबस में होता है इनके मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल नॉलेज, जिसमें करंट अफेयर वगैरह होता है। ये अब आप चाहे रेलवे का आप कोई से पेपर दे दें, आप कोई से भी, सभी गवर्नमेंट जॉब की मैं बात कर रहा हूं, पूरे भारत में किसी भी पद के लिए देंगे, सेम सिलेबस रहेगा, एक चैप्टर भी चेंज नहीं होगा। बस जो थोड़ा ऊपर वाले पोस्ट है, इंस्पेक्टर की पोस्ट है, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना है आपको तो बनिए ना, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनिए ना भैया, इनकम टैक्स भी तो पढ़ा है आपने, बन जाओ इंस्पेक्टर। बात समझे, 3 स्टार आएगा यार, एक टोपी आएगी, क्या जिंदगी तो आपके पास में सबके लिए सेम सिलेबस है, बस इनकम टैक्स इंस्पेक्टर है, अच्छा लेवल है, गजेटेड ऑफिसर की रैंक है, तो वहाँ पर आपके क्वेश्चंस का लेवल बढ़ जाएगा, बट सिलेबस सेम रहेगा। जैसे मैट्रिक्स है ना, कभी आसान पेपर आ जाता है, कभी मुश्किल आ जाता है, तो जो छोटे पद होते हैं उसमें आसान पेपर आता है, जो बड़े पद होते हैं उसमें पेपर थोड़ा सा लेवल का आता है। क्लियर? लेकिन सिलेबस आपका सेम रहता है। क्लियर है? कभी इस चीज के ऊपर बात तसल्ली से करेंगे, लेकिन हाँ मैं इस चीज की प्रिपरेशन वैसे भी ऑफलाइन बैच मुखर्जी नगर में और अपने जो है यहाँ पे आ, करता हूं कैट। और आपको एक बात और है कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब की, और कैट का भी सिलेबस यही है और बैंक का भी सिलेबस, बैंक में कोई भी नौकरी ले सेम सिलेबस है, मैथ्स एंड रीजनिंग आपके लगभग लगभग पूरी सेम, नाइंटी परसेंट सेम है। तो कैट प्लस गवर्नमेंट जॉब का मैंने क्या कर रखा है, मैंने एक बैच बनाया है जिसकी क्लास जो है मैं स्टार्ट करने वाला हूं फिफ्टीन से, फिफ्टींथ ऑफ जैन से स्टार्ट करने वाला हूं क्लासेस। आप देखेंगे ना अपने स्टोर पे जाकर के, तो स्टोर पे आपको ये बैचेस मिल जाएँगे। ठीक है जी, चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।